चलिए अब देखते हैं कि ये जो Hazardous Substance है इसको आप सिंबल के ज़रिए कैसे पहचान सकते हो। तो ये जो पहला सिंबल आपको दिख रहा है ये है Explosive का सिंबल, यानी कि इस तरह का सिंबल अगर आपको दिखता है तो आपको समझ जाना है कि ये जो सब्सटेंस है ये Explosive है। फिर उसके बाद ये जो सेकंड सिंबल आप देख रहे हो ये Flammable का सिंबल है, यानी कि ऐसा अगर सिंबल आपको किसी प्रोडक्ट के ऊपर दिख रहा है तो आपको समझ जाना है कि वो जो प्रोडक्ट है वो Flammable है। फिर उसके बाद ये जो सिंबल आप देख रहे हो ये है Corrosive का। फिर उसके बाद ये जो सिंबल है ये है डेंजरस फॉर एनवायरनमेंट, यानी कि इस तरीके का कोई सिंबल अगर आपको किसी प्रोडक्ट के ऊपर दिखता है तो आपको समझ जाना है कि ये जो प्रोडक्ट है ये एनवायरनमेंट के लिए डेंजरस है। फिर उसके बाद ये जो सिंबल है ये है टॉक्सिक का, यानी कि जहरीला। मतलब इस तरीके का सिंबल अगर किसी प्रोडक्ट के ऊपर है तो वो जो प्रोडक्ट है वो टॉक्सिक है, यानी कि वो जहरीला है। फिर उसके बाद ये जो सिंबल है ये है हेल्थ का, यानी कि इस तरीके का सिंबल अगर किसी प्रोडक्ट के ऊपर है इसका मतलब वो जो प्रोडक्ट है वो हेल्थ के ऊपर इफेक्ट कर सकता है। फिर उसके बाद ये जो सिंबल है ये है स्किन इरिटेंसी का, मतलब इस तरीके का सिंबल अगर आप किसी प्रोडक्ट के ऊपर देखते हो तो आपको समझ जाना है कि ये जो प्रोडक्ट है ये स्किन के लिए हानिकारक है। फिर उसके बाद ये जो सिंबल है इसका मीनिंग है gas under pressure, यानी कि ये अगर सिंबल आप अगर किसी प्रोडक्ट के ऊपर देखते हो तो आपको समझ जाना है कि ये जो गैस है ये अंडर प्रेशर है। तो इस तरीके से आपको सिंबल के ज़रिए ये पता चल सकता है कि ये Hazardous Substance किस कैटेगरी का है।